नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज जो मुद्दा है वह बहुत अहम है, क्योंकि आज के मुद्दे पर लगातार राजनीति होनी शुरू हो गई। मुद्दा है मदरसों का सर्वे। सर्वे अहम क्यों है और सर्वे की मांग क्यों उठी है, इसके लिए थोड़ा सा हमको पीछे जाना पड़ेगा। पीछे जाना इसलिए पड़ेगा क्योंकि जब असम में कुछ मदरसों का सर्वे किया, उनकी जांच की गई थी, तो कुछ ऐसी गड़बड़ियां सामने आई थी जिसके चलते वहां पर चार मदरसों के खिलाफ कार्रवाई की गई और उनको ढहा भी दिया गया। वो असम की बात थी। पर उत्तर प्रदेश में यहाँ पर मदरसों की सर्वे की जो बात कही गई और सर्वे शुरू हुआ है, उसके पीछे अलग मंशा है। मंशा ये है कि जो सरकारी मान्यता प्राप्त मदरसे हैं उन पर क्या अपग्रेडेशन हो रहा है, उन पर क्या विकास किया जा रहा है, उनको कहतर उनको कैसे बेहतर किया जा रहा है। और साथ ही साथ महत्वपूर्ण ये भी है कि उन मदरसों में कितने लोग बच्चे पढ़ रहे हैं, कितने बच्चों को यहाँ उन्नति हो रही है और उनको जो व्यवस्था है वो कैसी मिल रही है। 560 मदरसों को उत्तर प्रदेश में सरकार द्वारा अनुदान प्राप्त है। अगर हम मदरसों की बात करें तो लगभग लगभग सोलह हज़ार के लगभग मदरसे उत्तर प्रदेश में हैं। ये आंकड़े हैं जो कि निजी मदरसे चला रहे हैं। पर अगर सही आंकड़ों की बात करें, सूत्रों के अनुसार लगभग लगभग चालीस हज़ार मदरसे उत्तर प्रदेश में हैं जो कि निजी व्यवस्थाओं से चल रहे हैं। सरकार का कहना है कि चूंकि जो निजी व्यवस्थाओं से चल रहे हैं उनका सर्वे होना जरूरी है, और अगर वो इस लायक हैं कि उनको सरकारी अनुदान प्राप्त हो, अगर उनकी स्थिति, उनका इंफ्रा, उनकी व्यवस्थाएं ऐसी हैं कि उनको सरकार का अनुदान मिलना चाहिए, तो हम ऐसी व्यवस्थाओं के लिए उनका सर्वे की व्यवस्था करने जा रहे हैं। और सरकार ने सर्वे की व्यवस्था की और बताया कि 10 सितंबर तक टीमें बनाई जाएंगी, 15 अक्टूबर तक ये सर्वे चलेगा और 25 अक्टूबर को इस सर्वे की रिपोर्ट वहां के जिलाधिकारी को, शासन को सौंपनी है। ये व्यवस्था। अब जरा मदरसा की शुरुआत कर लें। मदरसा शब्द एक अरबी शब्द है और इसका अर्थ विद्यालय होता है। और अगर हम बात करें तो 11वीं शताब्दी में इसकी पटकथा लिखी गई। अगर किस्सों मुताबिक बात करें तो दुनिया का पहला मदरसा सऊदी अरब में सफा की पहाड़ी पर बना था। और सबसे अहम बात कि ग्यारह सौ बानवे में मोहम्मद गौरी ने पहले मदरसे की स्थापना की। इससे महत्वपूर्ण बात यह है कि दिल्ली में पहले मदरसे की स्थापना सत्रह सौ चौहत्तर में हुई थी। ये मैं मदरसों का इतिहास बता रहा हूं कि मदरसे की शुरुआत करी। ज़ाहिर तौर पर बात है, मदरसे हमारे देश में और विश्व में बहुत पुराने हैं। ऐसा नहीं कि भारत में ही पुराने हैं, बहुत पुराने हैं। इतिहास बहुत पुराना रहा है, क्योंकि मदरसे का अरबी शब्द जो एक अनुवाद है वो है मदरसे का अर्थ होता है विद्यालय।
और जब विद्यालय की बात होती है तो विद्यालय तो विद्यालय होता है और विद्यालय को किसी धर्म से जोड़ना ये बात गलत है। अगर मदरसों का सर्वे की सरकार बात कही है, 25 अक्टूबर तक डीएम को सभी रिपोर्ट सौंपनी है, तो इसमें दर्द कैसा? दर्द क्यों है? दर्द की अपनी व्यवस्थाएँ हैं कि कारण क्या है? कारण यह है कि जो अनुदान प्राप्त मदरसे हैं वहां पर सरकार सर्वे कर रही है और जो निजी अनुदान प्राप्त है उनका भी सर्वे किया जा रहा है। कहा जाता है कि जो ज़कात का पैसा होता है, जो दान का पैसा होता है, उन पैसे से मदरसे संचालित हो रहे हैं निजी वाले। सरकार का कहना है कि जो दान और ज़कात का पैसा होता है ये बाहर से भी आ रहा है और इसका आंकड़ा कई हजार करोड़ों में है, तो उसकी मॉनिटरिंग होना बहुत जरूरी है कि कहाँ से आ रहा है, कैसे आ रहा है, कहीं इनमें कहीं देश विरोधी ताकतों का शामिल तो नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस, इस, इस मैं, मैं, पैसे के ट्रांजैक्शन से मनी लॉन्ड्रिंग की जा रही हो, या इन पैसों का सदुपयोग हो रहा कि नहीं हो रहा है, इन पैसे से उन मदरसों की स्थिति में बेहतर किया जा रहा कि नहीं किया जा रहा है। ऐसा तो नहीं कि ये पैसा भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ रहा हो, भले वो निजी व्यवस्थाओं से है। तो यहाँ पर जो सरकार की मंशा केवल ये है कि हम 12 बिंदुओं पर यहाँ जांच करने जा रहे हैं। 12 बिंदु हैं, इन पर जांच होनी है और सभी बिंदुओं पर लेकर जांच होनी शुरू हो गई है और प्रदेश के सभी लगभग लगभग सभी जिलों में इसकी शुरुआत हो चुकी है। लखनऊ में भी नदवा कॉलेज पुराना, सबसे पुराना मदरसा है जो कि all India Muslim law personal board द्वारा संचालित है, वहाँ पर भी आज सर्वे किया गया और लगभग लगभग चीज़ें सही पाई गई। तो फिर डर कैसा? जब चीज़ें सही आ रही तो डर कैसा? और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो समस्या आ रही है वो तीन बिंदुओं पे आ रही है। नमा नमा बिंदु, मदरसे की आमदनी का स्रोत क्या है। ग्यारहवां बिंदु जो बहुत महत्वपूर्ण है, जिस पर भी चर्चा हो रही है, क्या मदरसा किसी अन्य गैर सरकारी संस्था समूह से संबंधित है? और सबसे अहम बात कि जो भी मदरसे की व्यवस्था चल रही है उसमें कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, उनके आंकड़े कैसे हैं, तो तमाम बिंदु ऐसे हैं जिस पर भी रार बनी हुई है। और यही कारण है कि लगातार मदरसे पर सर्वे पर राजनीति हो रही है। और राजनीति ऐसी हो रही है कि सबसे पहले तो हैदराबाद के सांसद एआईएमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी, उन्होंने यहाँ तक कह डाला कि मदरसा सर्वे मिनी एनआरसी है। अब मिनी एनआरसी है तो केवल उत्तर प्रदेश में क्यों? अगर मिनी एनआरसी होता तो सरकार पूरे देश में लागू करती, पर नहीं, उनको लगता है मिनी एनआरसी है। और उनका कहना है कि इस सर्वे के माध्यम से मुस्लिम वर्ग का शोषण करने जा रही है उत्तर प्रदेश सरकार, ये उनके आरोप है। अभी कल ये एक बड़ा बयान आया, जो कि इमाम एसोसिएशन के अध्यक्ष है, उनका नाम है मौलाना साजिद रशीदी। उन्होंने इतना अजीबोगरीब बयान दिया, व्यवहारिक बयान उन्होंने कहा कि जो लोग आपकी मदरसे की जांच करने आ रहे हैं वो होते कौन हैं? मदरसे की सर्वे करने वाले। और अगर ऐसे लोग आते हैं तो आप इनका स्वागत जूते चप्पलों से करें। ये हमारे देश में ऐसी भाषा। सरकारी अधिकारी अगर आपके सर्वे करने आते हैं तो उन्होंने कहा है कि आप जूते चप्पल से उनका स्वागत करें। आप सर्वे करने वाले होते कौन है? तो जब सब सही है तो सर्वे में दिक्कत क्या है? सरकार कह रही है कि हम सर्वे का इसलिए कर रहे हैं कि जो मदरसे हैं उनको बेहतर किया जाए, उनका शिक्षा का स्टैंडर्ड बेहतर किया जाए, उनकी जो कमियां हैं उनको बेहतर किया जाए, और अगर वो सरकारी अनुदान में आने योग्य हैं तो सरकारी अनुदान बनाया जाए, क्योंकि छः साल से किसी भी सरकारी किसी भी मदरसे को सरकारी अनुदान की श्रेणी में नहीं लाया गया। छः साल हो गए, और छः साल के बाद अगर सरकार प्रयास कर रही है सर्वे के माध्यम से लोगों को देख रही है कि किस मदरसे की स्थिति कैसी है और किन किन मदरसों को हम अनुदान दे सकते हैं, तो इसमें गलत क्या है? अगर सरकार कह रही है कि सर्वे के बाद अगर सरकार की अगर मंशा ऐसी है, सूत्र बताते हैं कि टीईटी प्राप्त शिक्षक मदरसों में रखे जाएंगे, तो गलत क्या है? अगर अच्छे शिक्षक रखे जा रहे हैं तो निश्चित रूप से शिक्षा का स्तर आगे बढ़ेगा। अगर सरकार कह रही है मदरसों के जो व्यवहारिकपन में है उसमें अगर बेहतर किया जाए तो क्या गलत क्या है? अगर शिक्षा सरकार कह रही है कि मदरसों के स्तर को अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक बनाया जाए तो गलत क्या है? फिर चर्चा का बिंदु क्या है? चर्चा का बिंदु केवल यह है कि जब भी कोई बात सरकार करती है, चाहे बेहतर के लिए हो और चाहे कठोर हो, तो सबसे पहले विपक्ष का काम है उंगली उठाना, और विपक्ष उंगली उठाना शुरू कर देता है। विपक्ष का कहना, जहां पर जूते चप्पल वाली बात हो गई, असदुद्दीन ओवैसी वाली बात हो गई, तो विपक्ष का कहना यह है कि सर्वे केवल मदरसों को स्कूलों का करा लें, तो स्कूल का सर्वे की व्यवस्था आएगी। जो स्कूल अनुदान प्राप्त है उनकी अभी छः साल से ऐसा तो है नहीं कि जिनको अनुदान नहीं मिला हो, अनुदान जो अनुदान में है उनका सर्वे की आवश्यकता नहीं है, पर जो अनुदान में नहीं है अगर उनका चल रहे हैं, माना जा रहा है कई जगह तो अवैध रूप से चल रहे हैं, तो जब अवैध रूप से चल रहे हैं तो निश्चित रूप से उन पर कार्रवाई होना ना होना वो तो बात की बात है, पर उनके सर्वे के माध्यम से अगर वो बेहतर हैं और कोई कमी है अगर उसको सही करने में, तो उस कमी को दूर करने का प्रयास भी किया जा रहा है, ये भी नीति है। तो अगर इस मदरसे के सर्वे की बात करें तो इससे जुड़ा हुआ हमारा एक और मामला आया है कि मामला का एक और व्यवस्था लागू हो गई है कि उत्तर प्रदेश के पड़ोसी राज्य यानी उत्तराखंड में, जहां पर अभी हाल में बीजेपी सरकार बनी है और पुष्कर सिंह धामी दोबारा यहाँ पर मुख्यमंत्री बने हैं, उन्होंने भी एक दिन पहले अभी आदेश दे दिया है कि वहां भी मदरसे का सर्वे किया जाएगा। अगर उत्तराखंड की बात करें तो वहां पर लगभग लगभग 103 मदरसे हैं।
और वहाँ पर सर्वे की बात की गई है क्योंकि वक्फ बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं वहाँ के सादाब शम्स, उन्होंने कहा था कि कई ऐसी जगह पर है जहाँ पर वक्फ बोर्ड की संपत्ति पर अवैध कब्जा किया गया है और मदरसे के माध्यम से कब्जा करके लोग वहाँ पर अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं। तो उन्होंने भी यहाँ पर मदरसे की सर्वे की मांग की और जिसको लेकर उत्तराखंड सरकार ने आदेश भी जारी कर दिया, जल्दी वहाँ पर टीमें गठित कर सर्वे की कार्रवाई शुरू की जाएगी। तो यूपी बोर्ड और मदरसा एजुकेशन ने अगर सर्वे शुरू कर दिया है तो गलत क्या है? कोई ऐसा तो सर्वे है नहीं जो अलग किया जा रहा हो। बीएसए इसमें जुड़े हुए हैं, एसडीएम इसमें जुड़े हुए हैं, डीएम इसमें सम्मिलित है, जो कमेटी बनाई है, जो सर्वे करने जा रहे हैं। फिर दिक्कत क्या है? दिक्कत यहाँ पर केवल ये है कि जो राजनीति राजनीति इस पर हो रही है, जो विपक्ष इस पर उल जलू आरोप लगा रहा है, जो विपक्ष इस पर तुष्टिकरण की राजनीति का आरोप लगा रहा है, दिक्कत यहीं पर है। अगर हमारे देश में कुछ बेहतर करने का प्रयास किया जा रहा है, अगर हमारे देश में कोई नई नीति लाई जा रही है, अगर हमारे देश में कोई नई व्यवस्था लाई जा रही है, तो उसको लागू कराने में समस्या क्या होती है? विपक्ष तो हमारे यहाँ व्यवस्था इस तरह है कि जब राशन योजना लाई जाती है कोरोना के समय, तब कहा जाता है ये राशन योजना चुनाव को देख कर लाई जा रही है। जब आवास योजना लाई जाती है तो कहा जाता है आवास योजना चुनाव को देख के लाई जा रही है। जब इज्जत घर बनाए जाते हैं तब भी विपक्ष कहता है कि योजना चुनाव को लेकर लाई जा रही है। पर मैं आपको बता दूँ कि आरोप से कुछ नहीं होता, पर आप सच्चाई अगर जानेंगे तो सच्चाई ये है कि जो मुफ्त राशन योजना है प्रधानमंत्री की या मुख्यमंत्री की हो, उसमें समान रूप से सभी वर्गों को राशन मिलता है। किसी एक वर्ग को या किसी एक धर्म के लोगों को यहाँ पर राशन उपलब्ध नहीं कराया जाता। तो ये विपक्ष की जो बात है वो गलत है। यहाँ पर किसी एक वर्ग को अलग से राशन नहीं दिया जा रहा। अगर आवास की बात करें तो जितने आवास हिंदू वर्ग से मिले हैं उतने आवास मुस्लिम वर्ग को मिले हैं, उतने आवास सिख वर्ग को मिले हैं, उतने ही हर धर्म के लोगों को मिले हैं जो आवास योजना है। उज्ज्वला योजना में भी इस तरह ही व्यवस्था है। इज्जत घर जो शौचालय बनाए गए हैं स्वच्छता अभियान के तहत, वहां पर भी व्यवस्था ऐसी लाई गई है। और अगर कन्या विवाह भी हो रहा है वहां पर भी व्यवस्था ऐसी है कि वहां पर केवल हिंदू का विवाह नहीं हो रहा है, वहां पर मुस्लिम धर्म के लोगों का विवाह भी हो रहा है, वहां पर अन्य धर्म के लोगों का विवाह भी हो रहा है। ये व्यवस्था सरकार ने की हुई है और यहाँ पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जा रहा है। पर विपक्ष का हमेशा काम है, विपक्ष हमेशा आरोप लगाता है। विपक्ष का आरोप ये है कि यहाँ पर राशन चुनाव के लिए बांटा जा रहा है, यहाँ आवास चुनाव के लिए बनाए जा रहे हैं, यहाँ शौचालय चुनाव के लिए बनाए जा रहे हैं। तो ये आरोप का कोई लेना नहीं हो। और ऐसे ही राजनीति विपक्ष द्वारा अब मदरसों पर शुरू की गई है। अभी सर्वे शुरू हुआ है, अभी सर्वे की रिपोर्ट आनी शुरू होगी, अभी सर्वे के बाद आपको क्या-क्या लाभ मिलना है ये भी देखा जाएगा। तो पहले से ही एक नीति और पहले से विचारधारा क्यों बना ली जाती है कि ये मंशा केवल और केवल वर्ग विशेष के लोगों को परेशान करने की है।
ये क्यों विचारधारा कूट कूट के लोगों के मन में भर दी जाती है कि सरकार की मंशा केवल और केवल मुस्लिम वर्ग को परेशान करने की है? क्यों यह व्यवस्थाएँ बनाई जाती, क्यों ऐसे बयान दिए जाते हैं जिससे मुस्लिम वर्ग के लोगों को ये लगने लगता है कि नहीं, ये व्यवस्था हमको परेशान करने के लिए शुरू की जा रही है। पर ऐसा कतई नहीं, सरकार अपनी मंशा बता चुकी है कि यहाँ पर हम केवल और केवल मदरसों को अपग्रेड करने के लिए, मदरसों को बेहतर करने के लिए मुहिम लाए हैं, क्योंकि छः साल से अब तक किसी मदरसे को सरकारी अनुदान की श्रेणी में नहीं लाया गया है और यह सर्वे के बाद ये निश्चित किया जाएगा कितने मदरसों को हम सरकारी अनुदान की श्रेणी में ला सकते हैं, कितने और, और किस तरह ये व्यवस्थाएँ अगर बेहतर हो रही हैं तो क्या दिक्कत है। मेरा मानना केवल यह है, मैं अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से केवल एक बार कहना चाहता हूँ कि अभी शुरू हुआ है, शुरू तो देखिए तो लाभ अगर नहीं होता तो मनसा पर प्रश्न चिन्ह उठाना शुरू है, जरूरी है और लाजमी हो। ये आपका आपका मानवाधिकार बोलता है, ये आपका आपका मौलिक अधिकार बोलता है। आपकी स्वतंत्रता की अभिव्यक्ति का अधिकार भी यही है कि आप प्रश्न उठा सकते हैं। पर सर्वे अभी शुरू हुआ है, सर्वे की रिपोर्ट नहीं आई और सर्वे के बाद जो बेहतर करने की जो पहल शुरू होने वाली है वो भी नहीं हुई है। अगर बेहतर पहल नहीं होती है, अगर वास्तव में आपको लगता है कि शोषण के लिए सर्वे किए गए तो इस पर आप बात उठा सकते हो। पर जब मदरसों में सब ठीक चल रहा है, जब मदरसों में सब बेहतर चल रहा है, तो फिर किस बात से गुरेज, तो किस बात से दिक्कत? अभी घटना भी ऐसी आ रही है कि दिल्ली के एक मदरसे में वहां पर पत्रकारों से अभद्रता की गई, दिल्ली के एक मदरसे में एक राष्ट्रीय चैनल के पत्रकार का कैमरा तोड़ दिया गया। भाई जब सब व्यवस्थाएं ठीक हैं, जब सर्वे हो रहा है तो फिर दिक्कत क्या? जब सब सर, जब मदरसों में सब बेहतर चल रहा है, जब आपके पास सारे कागजात हैं, जब आपके पास सारे अभिलेख हैं, जब आप बेहतर तरीके से उन मदरसों को चला रहे हैं, जो गरीब बच्चे उनको शिक्षा दे रहे हैं, तो फिर आपको किसी भी सर्वे से क्या दिक्कत है? यहाँ सर्वे हो रहा है, जांच नहीं हो रही है। सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है कि लोग जांच और सर्वे में अंतर ही नहीं समझ पाते हैं। सर्वे बारह बिंदुओं पे हो रहा है, उन बिंदु लिखित हैं और उन्हीं बिंदुओं के तहत सभी मदरसों में सर्वे होगा। उन बिंदुओं से अलग कोई बात नहीं की जाएगी और ना उन बिंदुओं से अलग आपसे कोई जानकारी मांगी जाएगी। पर यहाँ पर सर्वे को सर्वे नहीं बल्कि जांच बताया गया है कि ये जांच करने का प्रयास कर रहे हैं। जांच मामले में होती है, जांच घटना में होती है, जांच व्यवस्था में होती है, जांच भ्रष्टाचार में होती है। पर यहाँ पर बेहतर करने के लिए मदरसों को सर्वे किया जा रहा है और सर्वे जांच में बहुत अंतर होता है। सर्वे से आंकड़े आते हैं, सर्वे से जो चीज़ें नहीं उनको व्यवस्थित करने की नीति आती है, सर्वे से हम चीज़ों को आगे बढ़ाने का एक हमारे यहाँ जो परिकल्पना है वो आती है। सर्वे के माध्यम से हम बेहतर योजना बना सकते हैं, सर्वे के माध्यम से हम क्रियान्वयन कर सकते हैं और सर्वे के माध्यम से समीक्षा कर कर मैं जो मदरसे हैं उनके बेहतर करने की पहल में कदम आगे बढ़ा सकते हैं। ये जांच नहीं है, ये सर्वे है और ये सबको समझना पड़ेगा, क्योंकि आज जो लोग समझते हैं कि अगर सर्वे गलत है तो ये उनकी एक मनोधारणा है, विचारधारा है। उनको समझना चाहिए कि यहाँ सर्वे है, जांच नहीं हो रही और सर्वे के माध्यम से सरकार की केवल एक एक मंशा है कि मदरसों को बेहतर किया जाए। सरकार की केवल एक मंशा है कि मदरसों के जो सर्वे कराकर उनके जो चीज़ें हैं वो सामने निकल कर आए और उनको हम दुरुस्त करने का प्रयास करेंगे। सरकार की मंशा है कि मदरसों में बेहतर शिक्षा की पहल हो। सरकार की मंशा है कि मदरसों को भी वही लाभ मिले जो अन्य स्कूलों को और अन्य व्यवस्थाओं को और अन्य शिक्षण संस्थानों को मिल रहा है। सरकार का ये मंशा है कि अगर जो हमारे देश के मुस्लिम साथी हैं, जो मुस्लिम वर्ग से लोग हैं, उनको भी देश में वही सम्मान, वही अधिकार और वही इज्जत और वही व्यवस्थाएं मिले जो अन्य वर्ग को मिल रही है, तो इसमें गलत क्या है? अब अगर सर्वे चीज़ें खराब कर रहे हैं ये, तो उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना जरूरी है, क्योंकि अगर आप इंतजार नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आपका दृष्टिकोण एक विचारधारा पर तरफ चला जाएगा। मैं मानता हूं मदरसे का इतिहास बहुत पुराना है, सऊदी अरब से शुरू हुआ, ग्यारह सौ बानवे में मोहम्मद गौरी ने खोला और सत्तर चौहत्तर में दिल्ली में पहले मदरसे की स्थापना हुई। बहुत पुराना इतिहास मदरसों का, पर इतना पुराना इतिहास अन्य धर्म के लोग, लोगों के गुरुकुल, गुरुकुल का भी है। गुरुकुल में भी, गुरुकुल भी हमारे यहाँ हजारों साल पहले बने हुए थे। तो यहाँ इतिहास का शिक्षण, जो शिक्षण संस्थान है उनका इतिहास बहुत पुराना है, उनमें कोई इतिहास में कोई गुरेज नहीं है और न इतिहास में कोई प्रश्न चिन्ह है। पर अगर किसी चीज़ को बेहतर करने के लिए यहाँ पर प्रयास किया जा रहा है, अगर किसी चीज़ को बेहतर करने के लिए यहाँ व्यवस्थाएं बनाई जा रही हैं, अगर किसी चीज़ को बेहतर करने के लिए यहाँ पर शुरुआत की जा रही है, तो कम से कम शुरुआत को देखना जरूरी है। एक विचारधारा, एक मनोधारणा मान के हम सरकार पर आक्षेप या सरकार के बारे में उनकी मंशा को नहीं स्पष्ट कर सकते हैं। इसलिए मेरा इस कार्यक्रम के माध्यम से केवल अपने साथियों से यही कहना है कि भ्रांति न फैलाएं, ना ही भ्रांति फैलाएं और ना ही लोगों को एक गलत जानकारी दें। सर्वे हो रहा है, सर्वे के माध्यम से रिपोर्ट सामने आएगी और रिपोर्ट के माध्यम से यहाँ पर मदरसों को अपग्रेड किया जाएगा, ऐसी सरकार की मंशा है। और इस मंशा पर प्रश्न चिन्ह उठाना फिलहाल गलत है, जब तक आप सर्वे की पूरी प्रक्रिया को और उसके बाद उसके बेहतर किए गए कामों को नहीं देख लेते। इसलिए बात अपने देश की, मैं केवल अपने सभी साथियों से एक ही निवेदन करना चाहूँगा कि सर्वे शुरू हुआ है, सर्वे होने दीजिए और सर्वे के बाद रिपोर्ट देखिए और रिपोर्ट के बाद जो सरकार करना चाहती है उसका प्रयास देखिए। और अगर वास्तव में ये आपके साथ गलत हुआ है तो निश्चित रूप से इसके लिए आवाज़ उठाना आपके पास आपका संवैधानिक अधिकार भी है, आपका मानवाधिकार भी है और आपका मौलिक अधिकार भी है। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।